चुनाव में तो Priyanka_Gandhi और सीएम आदित्यनाथ योगी में जमकर सियासी तीर चले ही थे, लेकिन अब कानून व्यवस्था को लेकर भी जुबानी जंग जोरों पर है। अलीगढ़, सहारनपुर और दूसरी जगहों पर खाकी के आगे बेखौफ बदमाशों के गुनाहों की दास्तां अब प्रियंका ने योगी के सामने बयां की है और उनकी कानून व्यवस्था की बखिया उधेड़ी तो CM_Yogi इस कदर तमतमा गए कि दिल्ली, इटली और इंग्लैंड पहुंच गए। प्रियंका ने जवाब उत्तर प्रदेश पर मांगा था, लेकिन योगी कानून की जगह फिर से चुनाव का जिक्र करने लगे। उन्होंने प्रियंका की कानून व्यवस्था पर जोरदार प्रहार के बदले कांग्रेस की दुखती रग पर हाथ रख दिया। योगी ने कहा कि लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश में बुरी तरह हारी। उनके भाई और कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी अमेठी में चुनाव हार जाते हैं, वह कुछ तो करेंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने प्रियंका के प्रहार को प्रोपोगंडा करार देते हुए कहा कि उनको दिल्ली, इटली या फिर इंग्लैंड में बैठकर सुर्खियों में बने रहने के लिए कुछ तो करना ही होता है। योगी ने कहा कि Priyanka_Gandhi का ट्वीट अंगूर खट्टे होने का मामला है। योगी प्रियंका के बयान को खट्टे अंगूर की तरह बता रहे हैं, लेकिन लगता है कि उनके ट्वीट वार से खटास तो योगी को ही लगी है और लगनी भी लाजमी थी, क्योंकि प्रियंका ने यूपी में बेहाल कानून व्यवस्था पर आंकड़े के जरिए जो वार किया था, उन्होंने लिखा था कि यूपी पुलिस ने दावा किया था कि 2 वर्षों में 9,225 अपराधी गिरफ्तार हुए। रासुका के तहत प्रभावी कार्रवाई करते हुए लगभग 2 अरब की संपत्ति जब्त की गई, लेकिन बावजूद इसके सूबे में अपराध अपने चरम पर है। ये ट्वीट वार योगी को शूल की तरह इस कदर चुभा कि वो कानूनी लड़ाई को फिर से चुनावी मोड में ले गए।